तो hello friends, welcome back to my channel right to know. और आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जाएंगे एक इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में जो ऑलरेडी आपके साथ में डिस्कस कर चुका हूं प्रीवियस वीडियो में, और उसी के ही कुछ अपडेट जो हैं मैंने जो है कुछ डिस्कस नहीं किया था प्रीवियस वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम वो सब जानेंगे, आ, लेकिन उससे पहले हम लॉगिन करेंगे मेंबर ई सेवा पोर्टल पर, और पोर्टल पर लॉगिन करने के बाद हमें जाना है मैनेज वाले ऑप्शन पर, और यहाँ पर हमें अपने कॉन्टैक्ट जो डिटेल है उस पर क्लिक करना है। तो जैसे कि पिछले वीडियो में हमने जाना कि कैसे हम अपने मोबाइल नंबर को अगर नॉट वेरीफाइड आ रहा है तो कैसा वेरीफाई करना है, और दूसरी बड़ी बात ये कि जो भी आप मोबाइल नंबर आप यहाँ पर लिंक कर रहे हैं वो आधार बेस्ड होना चाहिए। तो ऐसे ही आज हम जो है यहाँ पर अपनी वेरीफाइड करेंगे अपनी email ID को, क्योंकि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर नॉट वेरीफाइड है और ईमेल जो है वो आजकल बहुत कॉमन हो चुकी है, क्योंकि आप अपने प्ले स्टोर के वाले में जो है जब भी आप यहाँ पे अपनी जो आप एप्लीकेशन इंस्टॉल्स करते हैं तो ऑलरेडी आपका एक email ID होता है। तो आपने यहाँ पर अपनी email ID को यहाँ पर वेरीफाई करवाना है, और वेरीफाई करवाने के बाद आप जैसे यहाँ पर आप इसे वेरीफाई करवाएंगे तो उसके आपकी email ID पर एक जो है ओटीपी चला जाएगा, और ओटीपी जाने के बाद वहाँ पर एक पिन नंबर होता है, जिस पिन नंबर को आप यहाँ पर सबमिट करेंगे। तो अभी email ID पर हम चेक करते हैं और उसके बाद यहाँ पर अपना पिन नंबर जो है वो एंटर करेंगे। उसके बाद सेव चेंजेस करने के बाद यहाँ पर जो है आपकी email ID है वो वेरीफाइड यहाँ पर आपको शो कर रहा है। तो दोस्तों आपने इसी तरीके से अपनी जो आपकी जो भी email ID है उसको आपने वेरीफाई करना है, क्योंकि अगर नॉट वेरीफाइड आ रहा है तो आपने इसे कहीं ना कहीं इस प्रोसेस को फॉलो करके वेरीफाई करना है। और अगर आप अपनी email ID को चेंज करवाना चाहते हैं तो उसी के नीचे यहाँ पर change email ID का जो है यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है आपको, तो आपने उस ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी email ID को आप चेंज भी कर सकते हैं। तो दोस्तों जो मैंने आपको पहला प्रोसेस बताया फ़ोन नंबर का, तो वो कहीं ना कहीं आधार बेस्ड जो है मोबाइल नंबर के साथ लिंक है और वो मोबाइल नंबर आधार बेस्ड है, लेकिन आपकी जो email ID है वो आधार बेस्ड फ़िलहाल नहीं है। तो आप यहाँ पर अपनी email ID कोई भी यूज़ कर सकते हैं जिसे आप अपना ऑफिशियल में यूज़ करते होंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये अपडेट जो है मैंने आपको आज बताया है और जो ये प्रोसेस बताया मैंने आपको email ID में आप कैसे वेरीफाई करेंगे अच्छा लगा होगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि मैं इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सभी लोगों के सामने हमेशा लेके आ रहा था, ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम जो है EPF या ई सी ई एस I के अंदर कोई प्रॉब्लम फेसेस ना करनी पड़े। तो दोस्तों आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। लेकिन चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।